C.I.E.T. and C.E.R.T. द्वारा प्रस्तुत है ये श्रिंखला राग अनुराग इस श्रिंखला में आए सुनते हैं ये शैली मलहार जो राग गोड मलहार पर आधारित है मलहार उपशास्त्रिय संगीत की शैली है मलहार का अर्थ है वर्षा वर्षा रत उपर यह गायन शैली आधारित है इसमें उपशास्त्रिय बंदिशें गाई जाती है मौनसून के महीने में गाई जाने वाली इस शैली की बंदिशों के विशाए, वर्शा, प्रक्रती और प्रेम रहते हैं मौसमी रागों में इसका प्रमुक स्थान है मलहार बहुत ही मधुर वातावरण पैदा करने वाला राग है आज हम सुनेंगे मलहार तीन ताल में तीन ताल क्या हुती है? आईए पहले इसके बारे में जान लेते हैं ताल तीन ताल तीन ताल में सोरा मात्राइं हुती हैं वह चार विभाग हुते हैं पहली मात्रा पांचवी मात्रा वह तेरवी मात्रा पर ताली हुती है वह नवी मात्रा पर खाली हुती है तीन ताल के ठेके के बोल हैं धा धिन धिन धा धा धिन धिन धा धा धिन धिन धा धा तिन ता ता धिन धिन धा लीजिये, अब आप तबले पर तीन ताल का ठेका सुनिए. राग गौड मलहार पर आधारत मलहार सुनने से पहले, आईए. राग गौड मलहार को भी थोड़ा जान लेते हैं. राग गौड मलहार बहुत ही मधुर, चित्ताकरशक और प्रभावशाली राग है, परन्तु गाने में कठेन है. इस राग को राग गौड के नाम से भी जाना जाता है. यह खमाजधाट का राग है. इस राग में गौड अंग, शुद्ध मलहार अंग और बिलावल अंग का मिश्रण दिखाई देता है. इसका वादी स्वर मध्यम और समवादी स्वर शडज है. इसमें कोमल और शुद्ध दोनों निशाद का प्रयोग होता है. गौड मलहार का गायन समय रात्री का दूसरा प्रहर और वर्शा रतु है. राग गौड मलहार का आरोह इस प्रकार है. सारे गरे मांगा रे पाँ निदनी साव सारे गरे मांगा रे पाँ निदनी साव अब सुनिये अवरोह सार्दा निपा मांगा मारे साव सार्दा निपा मांगा मारे साव आईए अब सुनते हैं राग गौड मलहार की पकड़ रे गरे मांगा रे साव रे पाँ निदनी साव रे पाँ निदनी साव अब सुनते हैं राग गौड मलहार पर आधारत मलहार की बंदिश बंदिश के बोल हैं उमड घुमड गरज गरज बरसन लागे रीब दरवा कुमड घुमड गरज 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 बरसन लागे रीब दरवा बोलन लागे दादुर मोर पपी हाँ पिया मोहन घर आए उमड घुमड गरज गरज बरसन लागे रीब दरवा बिजरी चमक चमक डरवा पावे विजरे चमक चमक डर आवे गुवर शाम बिन कल नहीं आवे गुवर शाम बिन कल नहीं आवे गुमर गुमर घरज बरसन नागे दे बदर मा गुमर गुमर घरज बरसन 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 गुमर घ बरसन लागे रीबदर्वा संगीत भौगुलिक सीमाओं में बंधा नहीं हुता। भारतिय राग केवल भारतिय वाध्य अंत्रों पर ही नहीं, बलकि पाश्चात्य वाध्य अंत्रों पर भी बजाए जा सकते हैं। काल के साथ संगीत के गायन और वादन में परिवर्टन आता रहता है। भारतिय संगीत और राग इतने अधिक समर्थ हैं कि विश्व के अन्य वाद्दिय अंत्रों पर भी बजाये जा सकते हैं। विश्वस्तर पर इसका प्रचार प्रसार बहुत हो रहा है और बहुत अधिक पसंद भी किया जा रहा है। यही नहीं, भारतिय पारंपरिक वाद्दिय अंत्रों के साथ विदेशी वाद्दिय अंत्रों को मिला कर भी भारतिय शास्त्रिय और उपशास्त्रिय संगीत बजाया जा सकता है, जो आजकल फ्यूजन संगीत के नाम से जाना जाता है। Fusion संगीत के अंतरगत भारतिय शास्त्रिय और उपशास्त्रिय संगीत बहुत अधिक प्रचलेत है तो अब प्रस्तुत है पारंपरिक और अपारंपरिक वाध्दिय अंतरों की संगत के साथ मलहार की बंदिश अपने fusion रूप में बोल वही है उमड गुमड गरज गरज और रा गुमड गुमड गरज गरज बरसन लागे री बदरवान बोलन लागे तादुर मोर पपी हापिया मोहन घर आए गुमड गुमड गरज गरज बरसन लागे री बिजरी चमक चमक डर पावे कुवड शाम बिन कल नहीं आवे गुमड गुमड गरज गरज बरसन लागे री बदरवान गुमड गुमड गरज गरज बरसन लागे री बदरवान प्रतिय संगीत की अनन्य विशेष्टाओं में से एक है विश्व की समग्र संगीत विधाओं को आत्म साथ करने की अद्भुद क्षमता जिसके कारण यह विहंगम रूप से अपने सौंदर की संपूर्णता के साथ वैश्व क्षतिज पर विस्थारत और परिलक्षत होता है इसी विलक्षन गुण की जहलक के रूप में अप्रस्तुत है मलहार पारंपरिक और अपारंपरिक वाद्धियंत्रों के साथ अपने फ्यूजन रूप में वाद्धियंत्रों में कर दो कर दो कर दो दो कर दो कर दो कर दो संगीत विद्यार्थी एवं शोता गण से अनुरोध है कि प्रस्तोत राग और मलहार का स्वर्विस्तार अपनी कलपना से करते हुए अभ्यास करें अभी आप सुन रहे थे कायन स्वर पंढित निर्माल्य डे और नेहा खंक्रीयाल वाचन स्वर जितेंद्र राम्प्रकाश तकनीकी निर्देशन बठीलैंग लिंग्डो धुनियंकन मयंक कुमार और विकास सांगवान निर्मान सहयोग, जगबंधु जाना और तनुगुप्ता, निर्मान, निर्देशन वध्वनी सम्पादन, वंदिना अरिमर्दन तथा प्रस्तुती, CIET, NCERT, नई दिल्ली, भारत